नमस्कार, delicious tadka में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं besan pyaz ki sabzi. उसके लिए हमने लिए हैं तीन बड़े चम्मच बेसन, तीन प्याज लंबे कटे हुए, दो टमाटर कटे हुए, एक इंच अदरक बारीक कटा हुआ, धनिया कटा हुआ, नमक आप स्वाद अनुसार लीजिए, मैंने हाफ टी स्पून लिया है। मैंने स्मोक्ड मस्टर्ड ऑयल लिया है, सरसों के तेल को गर्म करके ठंडा कर लिया है। हाफ टी स्पून मैंने लिया है लाल मिर्ची, हाफ टी स्पून मैंने लिया धनिया पाउडर, वन फोर्थ मैंने लिया अमचूर, तीन हरी मिर्ची स्लिट करके लिए हैं, वन फोर्थ टी स्पून राई, टू पिंच हींग, टू पिंच अजवाइन, वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून गरम मसाला, वन फोर्थ टी स्पून ही जीरा। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई ले लेंगे, उसे ऑन करके गरम कर लेंगे। अब इसमें हम बेसन को रोस्ट कर लेंगे दो मिनट के लिए। ये देखिए हमारा बेसन रोस्ट हो गया है। अब बंद कर देंगे हम। उसके बाद भी हम इसको चलाते रहेंगे। ये देखिए, नहीं तो जल जाएगा। ये हो गया है। अब इसको हम साइड में रख देते हैं। अब ले लेंगे हम दूसरी कढ़ाई, उसको ऑन कर कर थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल ही डालकर गर्म कर लेंगे, स्मोक्ड मस्टर्ड ऑयल। ये गर्म हो गया है। इसमें सबसे पहले हम डालेंगे राई। हाँ, ये ऊपर आ गई है। अजवाइन ये भी फूल रही है, हींग और ये जीरा, इन सबको डालकर हम चला देंगे। अब इसमें हम डालेंगे लंबे कटे हुए प्याज, उनको भी हम उसका कच्चापन दूर होने तक ही भुनेंगे, एक से दो मिनट के लिए। ये भुन गई है। अब डालते हैं इसमें हम नमक, साथ साथ चलाते रहें। अदरक बारीक कटा हुआ, साथ साथ चलाते रहें। हल्दी, इसे भी चलाते रहें। और ये लाल मिर्ची पाउडर, धनिया गरम मसाला और ये डाल देंगे धनिया पाउडर। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसालों को। हरी मिर्ची स्लिट करी हुई, इन सबको मिक्स कर लें। ये मिक्स हो गया। अब इसमें हम टमाटर डालेंगे। टमाटर को भी हम थोड़ा सा गला लेंगे दो मिनट तक, ऐसे चलाते हुए। हाँ, ये देखिए भुन गए हैं। अब इसमें हम डाल देते हैं अमचूर, उसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे।
हाँ, ये अच्छे से मिक्स हो गया। अब इसमें हमारा जो भुना हुआ बेसन है उसको ऐड कर देंगे। भुनने से गांठें नहीं पड़ेंगी। हाँ, इसको इस ढंग से अच्छे से मिक्स कर लें, क्योंकि भुना हुआ है, ये तैयार है। अब इसमें हरा धनिया डाल देंगे। हाँ, इसको भी मिक्स कर दें। हाँ, अब हम गैस बंद करके इसको सर्व करते हैं। ये देखिए, हमारी प्याज की बेसन की सब्ज़ी तैयार है। इसको आप परांठे के साथ, फुलके के साथ, किसी के साथ भी सर्व कीजिए। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए, आप इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, शेयर करना ना।